आज इस वीडियो में मैं आप लोगों के लिए एक लैपटॉप लेकाया हूँ जो है इक डेल का लैपटॉप और बहुत ही अच्छा ये लैपटॉप है बहुत अच्छे बजट में आपके मुझा रहा है इसका जो कॉंपिगरेशन है वह भी बहुत अच्छा है तो इन आपक किस तरह की गाहे से लेने में आपको फाइदा होने बाला है या फिर आप इसको लेके नुकसान में लाजाएं तो चलिए शुग होए तो ये बॉक्स मेरे सामने आ गया है तो मैं इसे अब खूल लेता हूँ तो चलिए इसे यहां से उपंगर लेते हैं तो ये देखिए ये बॉक्स में से ये दिल निकला हूँ है इसका है क्योंकि मैंने इसे आमेजोन से खरीदा है तो ये आमेजों का दिल है और ये है हमारा दैल का बॉक्स और देखिए यहां पर ध्यान देने वाले चीज है कि यहां से सील पैग है अगरे इस या किछी वजा से खुल लिए तो आप इसे ना एक्जाफ करें इसे वापस कर देए तो देखिए ये इसका यूँ सील पैग के पुनू है और बां स में इसका इत्वाइज लिखा हूई वह मैं आपको बता देता हूं 35,441 रुपेस का प्राइज लिखा हुआ है और मैंने इसे अभी सेल में से खरीदा है अमिजोन पर से और यह बहुत अच्छे प्राइज में मुझे मिला है अगर आप इसे खरीदना चाहते हैं तो मैं इसका लिंक अपने वीडियो के डिस्क्रि आपको इसके अलावा इसे चार्डर है कि इसका चार्डर है और यह इसकी पावर कोड है चार्जर्टी और बागी यह बाक्स जो है इसमें कुछ नहीं जाटा देते हैं हम इसमें इसके डिस्क्रिक्षिन जो है देखते हैं यह वैस्टो है हमारा वैस्टो का 300 सीरीज का यह लैप आपक है 15 इंच का इसका डिस्पले है और देख लेते हैं इसमें यह एक मैटे लेक तरा लिए उत आएगे कंई थेलेकर इसे भी हम डालके अस्किवे करा के च 돼 run लेंगे उसमें मैंसे लैपटाप को अपे जो हमारा में में है वे लापटाप है यह देखिए कि आछी फिनीश में ह scratches में हुआ हूआ है नहीं साइडों से भी आप देखें कुछ भी इसमें बहुत अच्छा जो की दिया हुआ है सब पर बहुत अच्छे से दिया हुआ है और मैं इसके अगर configuration की बात करू तो मैं आपको इसका configuration बताता हूं यह जो है आपका 6th generation का i3 processor इसमें दिया हुआ है 4i3 जो इसका processor है 6006u इसका processor है जो की 3MB cache है जिसके अंतर इंटर और 2.30 GHz का इसमें प्रोसर दिया हुआ है 4GB RAM है इसके अंतर DDR4 4GB RAM इसके frequency है 2400 MHz इसके frequency है और इसका जो इंटर ग्राफिक्स है वो भी मैं आपको बजाता हूँ इसका इंटर ग्राफिक्स है इंटल का HD 520 इसका जो इंटर ग्राफिक्स है ब्लैक कलर में दिया हुआ है इसकी जो storage है वो 1TP है 1TP हार्ट इसके अंदर दिया है और इसके अगर और बाकी चीज़े देखें इसमें एक VGA आउट दिया हुआ है एक HDMI आउट दिया हुआ है दो ये port इसमें दिया है जो की USB 3.0 को support करते हैं और इसके अलावा ये अपना networking के लिए आपको इसमें port दिया हुआ है RJ45 इसके अलावा ये port USB हैं दिया हुआ है जो की 2.0 है इसमें आप अपना mouse वगर यूज कर सकते हैं इसमें इसमें दिया हुआ है और ये आपका SD card के लिए card दिया हुआ है तो ये इसका configuration है बहुत अच्छा ये laptop है तो मैं इसे इस्तमाल करता हूँ और इसमाल करने के बाद बाकी जो इसका review होगा वे आपको इसको चलाने के बाद अगर आप इसका review भी चालते हैं तो आप मुझे video में comment करीजिए और comment करने के बाद मैं एक और वीडियो बनाऊंगा और इसमें आपको इसका review भी दिका हूँआ तो अभी जैसे कि मैं इसे on कर दा हूँ शायद इसमें बैटरी नहीं है तो यह भी on नहीं होगा जैसे ही on होगा बागी का रिकूम बताम बर को मेरे वीडियो को देखने के लिए thank you अगर आप में ग्रीब पसंद आया तो वीडियो को लाइक करिये शेयर करें और सब्स्ट्राइब करें और चनल पोड़ियों थैंक्यों करें